पूछ रहे हैं आप?
Acharya Pramod Krishnam, पैंतीस चालीस, सतहत्तर से पैंतीस चालीस, क्या से क्या हो गया सर?
जी।
भारत जोड़ो यात्रा का भी असर नहीं, और हिमाचल में उम्मीद है, बस वहां थोड़ा नेक एंड नेक चल रहा है।
देखिए पहली बात तो हम
आचार्य जी,
<laughs> देखिए aman chopra जी, पहली बात तो ये है कि आज एग्जिट पोल आया है, तो एग्जिट पोल के जो नतीजे हैं या एग्जिट पोल की जो आपकी ये रुझान कहो, सूचना कहो, अनुमान कहो, अगर ये सच होते हैं तो वाकई कांग्रेस पार्टी को gujarat के नतीजों पर आत्मचिंतन की आवश्यकता है। लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि अभी आठ तारीख को अच्छे रिजल्ट आएंगे, क्योंकि gujarat चुनाव के जो लड़ाने वाले नेता थे हमारे, gujarat चुनाव के जो प्रभारी थे, वो सब ये बात कह रहे थे कि gujarat में हम सरकार बनाएंगे। तो अगर gujarat में ये नतीजे आते हैं जो आपका एग्जिट पोल दिखा रहा है, तो ये तो कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बड़ी चिंता का विषय भी है और बड़े चिंतन का विषय भी है, और उन सब नेताओं की जवाबदेही तय करने का समय भी आ गया है जो बार-बार कांग्रेस नेतृत्व को गुमराह करते हैं। लेकिन अब सवाल है हिमाचल प्रदेश का। हिमाचल प्रदेश में मुझे पूरा भरोसा है कि हम सरकार बना लेंगे, लेकिन अगर हिमाचल प्रदेश में भी हम सरकार बनाने से रह जाते हैं, जैसा आपका एग्जिट पोल बता रहा है, bjp को बढ़त दिखा रहा है, तो मैं इस पर अभी यकीन करने के लिए अभी नहीं तैयार हूं। मैं इस हिमाचल पर आठ तारीख तक इंतज़ार करने के लिए तैयार हूं, करना चाहूँगा।
अच्छा, हिमा, अगर हिमाचल में जीत होती है तो फिर सहरा किसकी, जीत का सहरा किसके सर? मतलब किस वज, किसकी वजह से? भारत जोड़ो, rahul gandhi, प्रियंका जी।
देखिए, अगर नहीं, भारत जोड़ो यात्रा का gujarat के
मुझसे पूछ रहे हैं अमन जी।
जी आ रहा हूं प्रियंका जी।
चुनाव से और हिमाचल के चुनाव से, भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो यात्रा को gujarat और हिमाचल के चुनाव से जोड़ना उचित नहीं होगा, क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा अगर gujarat और हिमाचल के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए शुरू होती तो उसके रूट में वो शामिल होते। भारत जोड़ो यात्रा एक अलग विषय को लेकर हुई है।
नहीं तो सर आचार्य जी फिर जीत का क्रेडिट किसे?
ये अलग बात है कि भारत जोड़ो यात्रा
हिमाचल में तो कोई चेहरा भी नहीं था कांग्रेस का, तो जीत का क्रेडिट किसे, श्रेय किसे देंगे आप?
नहीं, हिमाचल, हिमाचल, हिमा, हिमाचल, हिमाचल प्रदेश में अगर कांग्रेस जीतती है तो निश्चित रूप से उसका श्रेय हिमाचल के उन नेताओं को जाएगा और प्रियंका गांधी को जाएगा और वहाँ के प्रभारी को जाएगा।
राहुल जी, प्रियंका जी, किसे? हाँ,
और अगर gujarat में हम नहीं जीतते हैं तो उसकी जिम्मेदारी भी, उसकी जिम्मेदारी भी वहाँ के नेताओं को दी जाएगी।
प्रियंका जी को जाएगा, ठीक है।
rahul gandhi तो कहीं गए ही नहीं है, एक बार शायद gujarat गए हैं, तो rahul gandhi जी अपने एक पवित्र भाव को लेके, पवित्र उद्देश्य को लेके भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, तो उनको इस राजनीति में घसीटना मुझे नहीं लगता कि उचित है।
नहीं नहीं, मैंने तो पूछा ही नहीं था, ये तो आपने एड ऑन खुद ही कर दिया। मतलब हिमाचल में जीते तो प्रियंका जी और gujarat में हारे तो राहुल जी नहीं, उनकी जिम्मेदारी नहीं है।
खड़गे जी अध्यक्ष बनने के बाद पहला चुनाव, खड़गे जी की, खड़गे जी की,
नहीं, राहुल जी, राहुल जी नहीं, एक सेकंड, हाँ बिल्कुल आप कह रहे हैं, हाँ मैं मैं बता, खड़गे जी राष्ट्रीय अध्यक्ष बने हुए, उन्हें कुछ टाइम बीता था, वो एक बार शायद gujarat गए और एक बार himachal गए। नेचुरली कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी बनती है और श्रेय भी सबको जाता है। तो मैं तो कह रहा हूं कि himachal में अगर जीतेंगे तो उसका श्रेय जो है वो वहाँ के प्रभारी को जाएगा, वहाँ के नेतृत्व को जाएगा, लोकल नेतृत्व को। और अगर gujarat में भी हम जैसा भी करेंगे उसका भी श्रेय और उसकी जिम्मेदारी वहाँ के नेतृत्व को जाएगी। मैं तो बिल्कुल साफ साफ बात कह रहा हूँ। अब ये बात आपकी समझ में नहीं आ रही है तो इसमें मैं क्या करूँ अमन जी?
ठीक है। नहीं नहीं सर, मैं समझ गया सर, मैं समझ गया। मतलब मेरे को तो ये था कि खड़गे जी को जाएगा जीत का श्रेय या राहुल जी को, या हार का ठीकरा किसके सर फूटेगा, राहुल जी के या खड़गे जी के। बस एक और सवाल फिर मैं प्रियंका जी आपके,
आपका हमला, आपका हमला राहुल जी और प्रियंका जी पे है।
नहीं नहीं प्रियंका आप, मैं तो खड़गे जी पर, आप खड़गे जी पर अटैक चाह ही नहीं रहे हैं।
प्रियंका जी पे मैं समझ सकता हूं।
मैं तो खड़गे जी की बात कर रहा था, अध्यक्ष बनने के बाद पहली बार चुनाव gujarat में अगर हार होती है तो खड़गे जी की जिम्मेदारी होगी नहीं होगी, मैंने तो ये पूछ रहा था।
नहीं, खड़गे, खड़गे जी के नहीं, खड़गे जी के हाथ में अलाउ, खड़गे जी के पास कोई अलाउद्दीन का चिराग थोड़ा ही है कि वो बनते ही कांग्रेस को जीत दिला देंगे। वो कोशिश करेंगे। अभी तो क-, कांग्रेस की वर्किंग कमेटी का चुनाव होगा, अभी ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी में परिवर्तन होगा, खड़गे जी को पूरी टीम उनकी मिलेगी, उसके बाद खड़गे जी को एक समय दिया जाएगा। खड़गे जी जब 2023 का चुनाव होगा तो उसकी जिम्मेदारी जरूर खड़गे जी को लेनी पड़ेगी।
हम्म मैं एक प्रियंका जी के पास जा रहा हूं आम आदमी पार्टी से एक सवाल, लेकिन उससे पहले एक और सवाल आपसे आचार्य जी, आम आदमी पार्टी के चुनाव लड़ने से क्या कांग्रेस को नुकसान हुआ?
करिए। हम्म।
Division of votes.
हाँ, देखिए, देखिए पूरे देश के अंदर bjp एक ऐसी पार्टी है जिसने अपना एक वोट बैंक फिक्स कर लिया है। तो जो bjp का विरोधी वोट है वही एक जगह बटे, दो जगह बटे, तीन जगह बटे, चार जगह बटे। रीजनल पार्टी जो हैं जहाँ जहाँ भी लड़ रही हैं उनको लड़ने का पूरा हक है। मैं ये बिल्कुल नहीं कहूँगा क्योंकि himachal प्रदेश में भी आम आदमी पार्टी लड़ी, उत्तर प्रदेश में भी लड़ी, gujarat में भी लड़ी, लेकिन आम आदमी पार्टी हो या समाजवादी पार्टी हो, बहुजन समाज पार्टी हो या एनसीपी हो या लालू जी की पार्टी हो, जितनी रीजनल पार्टियां हैं कांग्रेस पार्टी ने सभी रीजनल पार्टियों को ताकत देने का काम किया है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि रीजनल पार्टियां ये चाहती हैं कि bjp रहे या ना रहे, कांग्रेस खत्म होनी चाहिए। तो ये अब कांग्रेस पार्टी को सोचना पड़ेगा और रीजनल पार्टियों को भी सोचना पड़ेगा कि अगर 2024 में अगर हमको चुनाव लड़ना है राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य में, राष्ट्रीय स्तर पर, तो bjp से लड़ने के लिए क्या तैयारी की जाए, ये कांग्रेस को भी सोचना है और रीजनल पार्टीज को भी सोचना है।
Priyanka ji, Priyanka ji, Priyanka ji, Priyanka ji, हम्म प्रियंका जी,
आचार्य सर की बात से डिसएग्री करती हूँ, मैं बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ उनकी, पर क्यों डिसएग्री करती हूँ? क्योंकि इस बार कांग्रेस में इनके ही कैंडिडेट है ललित वसोया फॉर एग्जाम्पल, जो गली गली जाकर प्रचार किए कि कोई बात नहीं, अगर आपको कांग्रेस को वोट नहीं देना तो मत दो, पर आम आदमी पार्टी को मत देना और bjp को दे दो। तो ये हालत थी वहां पर ग्राउंड पे, तो ये किया कांग्रेस ने।
ठीक।
दूसरी चीज, शहजाद जी कह रहे थे इनका कोई बेस नहीं है, शहजाद जी gujarat भी नहीं गए, ऑनलाइन रिसर्च भी ठीक से नहीं की। 16 लाख प्लस वोट आया हमारा सूरत असेंबली में जब सूरत के म्युनिसिपल इलेक्शन हुए थे, वो देखना चाहिए था इनको। इन्होंने कहा कि कभी भी त्रिकोणीय कॉन्टेस्ट नहीं हुआ, 1993 में हुआ था जहां जनता दल 70 सीटों पे आ गई, कांग्रेस।
मेरे साथ भारतीय जनता पार्टी के सीनियर लीडर पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद जुड़ गए। मैं आ रहा हूं प्रियंका जी, एक मिनट आ रहा हूं मैं।